नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल SCHOOL CHALE में। और जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हम Ncert हिस्ट्री कक्षा एट के चैप्टर नाइन को पढ़ेंगे, जिसका नाम है दृश्य कलाओं की बदलती दुनिया। और इस चैप्टर पे आज हमारा फर्स्ट पार्ट है, फर्स्ट वीडियो है। तो आप शीर्षक से ही समझ चुके होंगे कि इसमें आज हम काफ़ी सारी पेंटिंग के बारे में पढ़ेंगे, उनके, उनको बनाने वाले व्यक्तियों के बारे में जानेंगे कि उन्होंने किस तरह से इसे बनाया, कितनी मेहनत लगी और वो आ, क्या भारत के थे या फिर वो किसी और देश से भारत में आए थे। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए, जब आप किसी कलाकृति, किसी पेंटिंग, मूर्ति शिल्प आदि को जब हम देखते हैं तो संभवतः यह बात साफ दिखाई नहीं देती है कि ज़्यादातर दूसरी चीज़ों की तरह कला भी अपने चारों तरफ की दुनिया से प्रभावित होती है। और संभवतः आपको ये भी नहीं लगेगा कि आप जो देखते हैं वही आपके विचारों को भी प्रभावित करता है। तो इस चैप्टर में हम देखेंगे कि औपनिवेशिक काल के दौरान दृश्य कलाओं की दुनिया में क्या बदलाव आए और ये जो बदलाव थे ये उपनिवेशवाद और राष्ट्रवाद के व्यापक इतिहास से किस तरह से जुड़े हुए थे। देखिए, इस चैप्टर में सबसे पहले आप जो चित्र देख रहे हैं वह दमयंती का है। राजा रवि वर्मा के द्वारा इसे बनाया गया है। देखिए, औपनिवेशिक शासन में कई तरह के नए कला रूपों, शैलियों, सामग्री और तकनीकों का सूत्रपात हुआ। इन्हें भारतीय कलाकारों ने संभ्रांत और जनसाधारण दोनों हलकों के अपने स्थानीय ग्राहकों, बाजार के हिसाब से अपनाकर नई शक्ल दी है। हम पाएँगे कि जिन दृश्य कलाओं को आज हम सहज स्वाभाविक मान लेते हैं, उनमें से बहुत सारी कलाओं का जन्म उसी काल में हुआ था, जिसका हम अभी इस चैप्टर में अध्ययन करने वाले हैं। जैसे कि बुर्जियों, मीनारे, मेहराबों वाली जो भव्य सार्वजनिक इमारतें हैं, मेहराबों वाली भव्य सार्वजनिक इमारतें, कोई मनोहारी भूदृश्य, किसी तस्वीर में यथार्थपरक मानव छवि या किसी देवी देवता की तस्वीर, मशीनों के द्वारा असंख्य मात्रा में छापी गई तस्वीर आदि इसी के उदाहरण है। तो इस इतिहास को समझने के लिए हम मुख्य रूप से यहाँ पर आपको पेंटिंग के बारे में और छापे बनाने से संबंधित तकनीक में आए बदलाव के बारे में आज हम पढ़ेंगे।
हमारा जो फ़र्स्ट पॉइंट है वो है साम्राज्यवादी युग की कलाओं के नए रूप। देखिए, अठारहवीं सदी से यूरोप के बहुत सारे कलाकार, अंग्रेज़ व्यापारियों और शासकों के साथ भारत आने लगे थे। क्या होता है ना कि जब व्यापारी भारत में आए तो इनके साथ ही बहुत सारे कह सकते हैं कि कलाकार कलाकार अंग्रेज़ भी भारत को आने लगे। ये जो कलाकार थे, चित्रकारी की नई शैली और नई परंपरा भी अपने साथ लेते आए। इन्होंने इस तरह की तस्वीरें बनाई जो यूरोप में बेहद लोकप्रिय हुई, जिन्होंने पश्चिमी भारत की छवि गढ़ने और कह सकते हैं कि इसमें अहम भूमिका अदा किया। देखिए, यूरोपीय कलाकार अपने साथ यथार्थवाद का विचार लेकर आए थे और यह जो विचार है इस मान्यता पर आधारित था कि कलाकारों को अपनी आँखों से चीज़ों को गौर से देखना चाहिए, उन्हें यथावत चित्रित करना चाहिए। मतलब कलाकार जो बनाएँगे वह असली और जीवंत दिखना चाहिए, इसे ही यथार्थवाद कहा गया। देखिए, यूरोपीय यूरोपीय जो कलाकार थे वो तेल चित्रों की तकनीक भी अपने साथ भारत लेकर आए और इससे पहले तक भारतीय कलाकार इस तकनीक से बहुत परिचित नहीं थे। तेल चित्रों से यहाँ के कलाकारों को असली जैसी चीज कह सकते हैं तस्वीर बनाने में काफ़ी मदद मिली। तो आप समझ गए होंगे कि जो तेल चित्र है वो कहाँ से भारत में आया। भारत आने वाले जो सभी यूरोपीय कलाकार थे एक जैसी चीज़ों से प्रभावित नहीं थे। उन्होंने जिन विषयों पर तस्वीर बनाई वे भी अलग अलग थी, परंतु इन तस्वीरों में ब्रिटेन, उसकी संस्कृति, उसके लोगों की श्रेष्ठता पर जोर दिखाई देता था। तो इस चैप्टर में हम साम्राज्यवादी कला के कुछ मुख्य रुझानों को देखेंगे। हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है मनोहारी दृश्यों की चाह। यहाँ पर आपको दिख रहा है साइड में उत्कीर्ण चित्र। इसका मतलब होता है लकड़ी या धातु के छापे से कागज पर बनाई गई तस्वीर को उत्कीर्ण चित्र कहा जाता है। एक प्रचलित साम्राज्यवादी परंपरा मनोहारी भूदृश्यों को चित्रित करने की थी। यहाँ मनोहारी का क्या अर्थ है? सवाल है कि यहाँ मनोहारी का क्या अर्थ है? तो दरअसल इस तरह की शैली जो है चित्र शैली में भारत को एक ऐसे अनूठे भूप्रदेश के रूप में चित्रित किया जाता था जिसकी ब्रिटिश कलाकार सेनानियों को पड़ताल करनी थी और इसका भूदृश्य जो था वो उबड़ खाबड़ तथा जंगली मानवीय हाथों से अनछुआ दिखता था। टॉमस डेनियल, देखिए ये पहले चित्रकार है, इनका नाम आता है टॉमस डेनियल और इनके भतीजे थे विलियम डेनियल। इस परंपरा के सबसे प्रसिद्ध चित्रकार रहे हैं। ये सत्रह सौ पिचासी में भारत आए और कलकत्ता से उत्तरी और दक्षिणी भारत की यात्रा करते हुए सात साल तक यहाँ ये रहते हैं। इन्होंने भारत में ब्रिटेन के नवविजित प्रदेशों की कुछ बेहद आकर्षक तस्वीरें बनाई हैं। कैनवास पर बने इनके विशाल तेल चित्रों को ब्रिटेन में चुनिंदा लोगों के बीच प्रदर्शित किया गया था। उनके जो उत्कीर्ण चित्र थे, इसकी एक एल्बम ब्रिटेन के लोग बड़े चाव से खरीदते थे, क्योंकि वे ब्रिटिश साम्राज्य के बारे में जानना चाहते थे। देखिए यहाँ पर जो चित्र संख्या दो है, ये बता रहा है कि गाजीपुर में गाजीपुर में गंगा किनारे स्थित खंडहर है और इसे थॉमस डेनियल के द्वारा बनाया गया है। तेल चित्र है, सत्रह सौ इक्यानवे का है। देखिए यहाँ पर इसी के बारे में बात हो रही है कि जो चित्र दो है, डेनियल बंधुओं के द्वारा बनाई गई थी और नयनाभिराम चित्रों का एक बढ़िया उदाहरण है। इनमें एक ज़माने की भव्य इमारतों के खंडहर को दिखाया गया है। ये जो इमारतें हैं, अतीत के वैभव की याद दिलाती है। ये एक ऐसी प्राचीन सभ्यता के अवशेष है जो अब नष्ट हो चुकी है। चित्र को देखकर ऐसा लगता है मानो यह पतनशील सभ्यता केवल ब्रिटिश शासन के ज़रिए ही परिवर्तन और आधुनिकता की राह पर बढ़ सकती है। एक फिर से चित्र है और यह है कलकत्ता स्थित क्लाइव स्ट्रीट और इसे भी टॉमस और विलियम डेनियल के द्वारा बनाया गया है। सत्रह सौ छियासी का चित्र है। चित्र संख्या तीन है। देखिए, ब्रिटिश शासन के तहत भारत में आधुनिक सभ्यता की स्थापना का यह विचार डेनियल बंधुओं के द्वारा बनाई गई अठारहवीं सदी के आखिरी दिनों के कलकत्ता की असंख्य तस्वीरों में बड़े शक्तिशाली ढंग से सामने आता है। इन तस्वीरों में हम एक नया कलकत्ता बनते हुए देख सकते हैं। इसमें चौड़े सड़कें हैं, विशाल यूरोपीय शैली की इमारतें हैं, यातायात के नए साधन दिखाई दे रहे हैं। जो हमने अभी चित्र देखा, चित्र संख्या तीन के बारे में बात हो रही है। इसमें सड़कों पर जीवन और गहमा गहमी है, इसमें नाटकीयता और उत्तेजना है। जो चित्र संख्या दो है, हमने अभी ऊपर देखा खंडहर का, और जो तीन है इसे गौर से देखने के लिए कहा गया है। और पूछ भी रहा है कि क्या आप डेनियल बंधुओं की परंपरागत भारत और ब्रिटिश शासन के अंतर्गत जीवन के बीच काफ़ी इसमें फ़र्क दिखाया गया है, तो आप इसे गौर कीजिए। वही जो चित्र संख्या दो है, भारत के परंपरागत जीवन को पूर्व आधुनिक परिवर्तनहीन और गतिहीन दिखाया गया है। उसमें फ़कीर है, गाय, नदी में चलती नौकाओं को दिखाया गया है। इसके विपरीत जो चित्र संख्या तीन है, यह जो कलकत्ता का है, ब्रिटिश शासन के तहत आधुनिकीकरण की छवि को दिखाया गया है। तो इसमें तेज़ी से होने वाले बदलाव पर जोर है। हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है प्राधिकार का चित्रण। देखिए, उससे पहले हम इसे साइड में देख लेते हैं, जो शब्द है रूप चित्र। तो किसी व्यक्ति का ऐसा चित्र जिसमें उसके चेहरे और हाव भाव को ज़्यादा ज़ोर दिया गया हो, बनाया गया हो, तो उसे रूप चित्र कहा गया है। जो रूप चित्रण होता है, इसका मतलब होता है पोर्ट्रेट बनाने की कला। तो दोनों कह सकते हैं कि अलग अलग चीज़ें हैं। देखिए, औपनिवेशिक भारत में बेहद लोकप्रिय होने वाली एक और कला शैली रूप चित्रकारी थी। ब्रिटिश और भारतीय दोनों देशों के अमीर और ताकतवर लोग जो थे, वो किरमिच पर अपनी छवि देखना चाहते थे। छोटे आकार के रूप चित्र बनाने की मौजूदा भारतीय परंपरा के विपरीत औपनिवेशिक रूप चित्र कह सकते हैं कि आदम कद आकार के होते थे, बिल्कुल सच्चे लगते थे। रूप चित्रण की जो नई शैली है और इस साम्राज्य की वजह से पैदा हो रही ऐश्वर्यपूर्ण जीवन शैली, धन संपदा और रोब दाब को दर्शाने का भी आदर्श साधन थी। जैसे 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 रूप चित्रकारी लोकप्रिय होती गई, बहुत सारे यूरोपीय रूप चित्रकार लाभदायक काम की तलाश में भारत आने लगे। योहान जोफनी यूरोप से आने वाले सबसे प्रसिद्ध चित्रकारों में से एक थे। ये दूसरे चित्रकार का नाम आया है और इनका जो जन्म है वो जर्मनी में होता है और वे बाद में इंग्लैंड में जाकर बस जाते हैं। 1780 के दशक के मध्य में ये पाँच साल के लिए भारत आते हैं और जो चित्र संख्या चार और पाँच है उसमें जोफनी के द्वारा बनाए गए रूप चित्र के दो उदाहरण हैं। इनमें हम भारतीय नौकरों और औपनिवेशिक बंगलों के लंबे चौड़े लॉन को भी देख सकते हैं। इनमें भारतीयों को दब्बू और कमतर हैसियत में दिखाया गया है। वे अपने गोरे स्वामियों की सेवा कर रहे हैं, जबकि अंग्रेज़ों को श्रेष्ठतर और मालिकों के अंदाज में दिखाया गया है। वे अपने कपड़ों का प्रदर्शन कर रहे हैं, शाही अंदाज में खड़े हैं या फिर दंभपूर्वक बैठे हुए हैं। तो ये रूप चित्रण के बारे में यहाँ पर जेफनी के द्वारा बताया जा रहा है। ऐश्वर्य भरा इनका जीवन जीते हैं। भारतीय लोग ऐसे चित्रों के केंद्र में कभी नहीं दिखते थे। वे आमतौर पर धुंधली पृष्ठभूमि में ही भारतीयों को दिखाया जाता था। बहुत सारे भारतीय नवाब भी यूरोपीय चित्रकारों से विशाल तेल रूप चित्र बनवाते थे।
तो आप चित्र संख्या चार को देख सकते हैं, पाँच भी यहीं पर है। जो चार है उसमें गवर्नर जनरल हेस्टिंग्स और इनकी पत्नी है और इस पृष्ठभूमि में बनाया गया पोर्ट्रेट है योहान जेफनी के द्वारा और इसमें भव्य औपनिवेशिक महल को दिखाया गया है। वही जो चित्र संख्या पाँच है, कलकत्ता के ओरियोल और डेशवुड परिवारों का चित्र है, इसे भी योहान जोफनी ने बनाया है। और थॉमस डेशवुड का यहाँ पर विवाह को दिखाया गया है। इस चित्र में उन्हें अपने दोस्तों और रिश्तेदारों की खातिरदारी करते हुए आप देख सकते हैं। चित्र में जो भारतीय है, ये नौकर कह सकते हैं, नौकर चाकर चाय पेश कर रहे हैं। तो इस तरह से अंग्रेज़ों को और भारतीयों को दिखाया गया है। हमारा जो नेक्स्ट चित्र है और ये जो चित्र है मोहम्मद अली खान का है और इतिहास को चित्रित करना भी एक चित्रकारी है जिसे कि हम अपने नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक आप देखते रहे हमारा यूट्यूब चैनल SCHOOL CHALE। धन्यवाद।